Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा को लेकर जो इन्फॉर्मेशन चल रही हैं, जो अफवाहें चल रही हैं, काफ़ी लोग परेशान हैं। तो एक्चुअल में जो उनकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो रजिस्टर्ड थी या नहीं थी, वो सारी चीज़ें आज हम देखेंगे, क्योंकि लोग जो हैं केवल सोशल मीडिया के बहकावे में आ जाते हैं और जो हकीकत है उसको कहीं ना कहीं इग्नोर कर देते हैं। तो आपको मैं इंटरनेशनली उनका बिजनेस जो है रजिस्टर्ड था नहीं था, ये चीज़ें आज मैं आपको दिखाऊंगा। तो उसके लिए मैं आपको दो वेबसाइट की हेल्प लूँगा दिखाने के लिए। सबसे पहले तो मैं हेल्प लूँगा ये जो वेबसाइट है आपके सामने, European Union intellectual property office. यहाँ पर OneCoin रजिस्टर्ड है या नहीं है वो मैं अभी देखूँगा और साथ ही साथ आपको दिखाऊंगा कि इनका स्टेटस जो है एक्टिव है या नहीं। अगर आप चाहें तो खुद भी इसको वेरीफाई कर सकते हैं। आप जाएंगे E U I P O dot Europa dot E U की वेबसाइट पर और यूरोपियन यूनियन में जो भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के ऑफिस हैं वहाँ पर आप ट्रेडमार्क वगैरह चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको एक इंटरनेशनल वेबसाइट पर भी दिखाऊंगा जहाँ पर आप इंटरनेशनली सर्च कर सकते हैं किसी भी ट्रेडमार्क को। यानी अगर OneCoin जो कंपनी थी वो उस टाइम अगर इंटरनेशनली बिजनेस करने के लिए रजिस्टर्ड थी, जैसा कि हम सभी जानते हैं OneCoin एक सौ पचानवे देशों में, लगभग 200 के करीब देशों में अपना बिजनेस कर रही है, क्योंकि एक सौ पचानवे देशों के आसपास मेंबर हैं। तो क्या ये बिजनेस ग्लोबल लेवल पर रजिस्टर्ड था, तो वो हम चेक करेंगे इस वेबसाइट पर। अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं वेबसाइट को अपने आप, तो ये आपको मिलेगा W I P O I P portal पर। यहाँ पर अगर आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको सर्च करना पड़ेगा W W W three dot B P O dot I N T और यहाँ पर आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। तो ये दोनों वेबसाइट हैं। यहाँ पर मैं आपको OneCoin वेरीफाई करके दिखाऊंगा और साथ ही साथ आपको OneCoin किसके नाम पर रजिस्टर्ड है, क्या चीज़ें हैं, करंट स्टेटस क्या है, एक्टिव है या इनएक्टिव है, वो भी दिखाऊंगा। क्योंकि अभी काफ़ी लोगों को ये डाउट चल रहा है कि OneCoin तो बहुत पुरानी कंपनी हो गई थी, वो आ, मतलब चली जा चुकी है, एक्टिव नहीं है, इस टाइप की चीज़ें। तो सबसे पहले मैं आपको यूरोपा यूरोपियन यूनियन वाली वेबसाइट पर दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको ई सर्च प्लस है, European Union intellectual property office, और यहाँ पर सर्च का बटन है, तो हम सीधा यहाँ पर OneCoin लिख देते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा OneCoin और अब मैं करता हूँ सर्च। तो जैसे ही सर्च हम यहाँ पर करते हैं तो सर्च करने पर हमें दूसरे नंबर पर ये रजिस्ट्रेशन नंबर और पूरी डिटेल खुलकर सामने आ जाती है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर है zero one seven zero three seven triple eight OneCoin, और ये इनकी टैगलाइन थी ज्वाइन द फाइनेंशियल रिवॉल्यूशन. ठीक है, इसके बाद हमें OneCoin का लोगो यहाँ पर मिल जाता है। आप चाहें तो इसको ओपन करके देख सकते हैं, पूरा आपको बड़ी स्क्रीन पर लोगो देखने को मिलेगा।
और इसके साथ मैं आपको यहाँ पर जो इनकी बाकी इंफॉर्मेशन है, ट्रेडमार्क नंबर आप चेक कर सकते हैं zero one seven zero three seven triple eight और ऑनर आईडी नंबर भी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है eight four six one seven six. और ऑनर का जो नाम है पावर होल्डिंग कॉरपोरेशन, तो ये पावर होल्डिंग कॉरपोरेशन के द्वारा जो है कंपनी ऑन की गई है, इनका ट्रेडमार्क वगैरह। और यहाँ पर आप रिप्रेजेंटेटिव के नेम और रिप्रेजेंटेटिव की आईडी नंबर भी चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ अभी आप तो यहाँ पर देखिए आप डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा का तो नाम ही नहीं आ रहा है यहाँ पर कहीं पे। जो रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव के नाम हैं वे भी अलग हैं और रिप्रेजेंटेटिव की आईडी नंबर हैं वो भी अलग हैं। तो ऑनर का नाम भी यहाँ पर अलग है। तो वन कॉइन कभी भी डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा से कनेक्टेड नहीं था, वो उसकी कंपनी की केवल सीईओ थी उस टाइम पर और फाउंड विजनरी फाउंड फाउंडर भी थी। तो ये है यहाँ पर इंफॉर्मेशन। और फाइलिंग डेट हुई थी 2017, 26 सात 2017। और नाइस क्लासिफिकेशन यानी कि गुड्स एंड सर्विस का जो एक क्लास रहती है वो क्लास का नंबर यहाँ पर 36 था। और बेसिस था इसका E U T M on which A I I A is based और रेफरेंस नंबर था I M zero seven one seven dash zero five. तो ये सारी चीज़ें थी। इलियाना मैरिनोवा और इवांका ये जो हैं रिप्रेजेंटेटिव के नाम हैं। तो ये सारी चीज़ें तो यहाँ पर थी। आप चाहें तो इसको अंदर जाकर भी चेक कर सकते हैं और डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो मैंने इसको यहाँ पर सर्च किया, अभी फुल डिटेल यहाँ पर हमारे सामने आने वाली है वन कॉइन किस की जो सारी डिटेल्स थी वो। तो अभी देखिए यह आ गया यहाँ पर trademark information, OneCoin join the financial revolution, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं पहले ही। ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन आप, आप देख सकते हैं OneCoin join the financial revolution. और गुड्स एंड सर्विस जो 36 क्लास की हमने बात की थी उसकी डिटेल यहाँ पर है। तो ये stock and bond brokerage, stock exchange quotation, currency trading, online real time currency trading, financial service for providing virtual currency for used by member of an online community via global computer network, financial service, financial consulting और इसके साथ साथ clearing, housing finance, electronic fund transfer, online banking, banking, conducting of financial affairs online, insurance, issuance of credit and debit card, processing of debit card payment. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये stock and bond brokerage, stock exchange, trading, virtual currency transfer, ये सारे लाइसेंस के लिए ये मतलब क्लास नंबर जो 36 है उसके अंदर ये सारी चीज़ें आती हैं। यहाँ पर डेबिट क्रेडिट कार्ड भी आ गए, यानी कि वन कॉइन ने, और आपने सुना भी होगा कि वन कॉइन ने डेबिट क्रेडिट कार्ड इशू भी किए थे। साथ ही साथ ये डेबिट कार्ड का पेमेंट भी प्रोसेस कर सकते हैं, processing of payments in relation to credit card, financial management, fund manage fund investment भी यहाँ पर है, organisation of collections, financial sponsorship, financial analysis, financial research in the field of risk management, actuarial service, evaluation, financial insurance, banking, real estate. तो यहाँ पर ये इवेल्यूशन भी का लाइसेंस भी इनके पास था। Financial information, providing financial information via a website. तो ये इतनी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हैं। तो वन कॉइन के पास जो गुड्स एंड सर्विस कैटेगरी है 36, उसकी आपको सारी डिटेल मिल गई। साथ ही साथ आपको ओनर भी देख सकते हैं, ये है ओनर वन कॉइन के, तो पावर होल्डिंग कॉरपोरेशन, और लीगल स्टेटस इसका है यहाँ पर लीगल एंटिटी। साथ ही साथ एड्रेस भी आप देख सकते हैं, तो address power holding corporation, flat number two, one Saldar street, Bell Somrest bar two R R और रेनियो यूनाइडो, ये यहाँ पर कर करस्पॉन्डेंस का एड्रेस है। आप चाहें तो करंट में भी यहाँ पर इनसे कांटेक्ट वगैरह कर सकते हैं। फ़ोन नंबर यहाँ पर आपको मिल जाएगा, फैक्स नंबर यहाँ पर और ईमेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। वी कार्ड भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। मैं एक बार क्लिक करके देखता हूँ कि क्या खुल कर आता है। मैंने अभी कभी इस पर क्लिक किया नहीं है। तो बी कार्ड आपको देखना है। बी कार्ड की पीडीएफ यहाँ पर खुल गई है, हम पीडीएफ देखते हैं। तो इसको हम यहाँ पर रहने देते हैं और मैं दूसरी जो वेबसाइट थी जिस पर हम इंटरनेशनल ट्रेडमार्क चेक करेंगे वो आपको दिखाता हूँ। इस इंटरनेशनल ट्रेडमार्क से ये वेरीफाई हो जाता है कि कोई भी कंपनी अगर इंटरनेशनली बिजनेस करने के लिए बनी है। देखो, बिजनेस दो तरीके से होता है, नेशनली और इंटरनेशनल। यानी कि आप कोई बिजनेस अपने देश में, अपनी लोकेलिटी में करते हैं, या फिर आप कोई बिजनेस अपने पूरे पूरी दुनिया में करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको दो तरीके से लाइसेंस लेना पड़ता है। देश के लिए अलग से लाइसेंस रहता है और इंटरनेशनली अगर आपको एक्सेप्टेंस है तो वो अलग इंटरनेशनली उसको चेक किया जाता है। तो यहाँ पर हम बीपो डो बीपो आईपी पोर्टल पर इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन ट्रेडमार्क चेक करेंगे कि क्या वन कॉइन के पास इंटरनेशनल ट्रेडमार्क था या नहीं। तो देखिए, मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ वन कॉइन और बस सर्च मैं कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर mark all H O L OneCoin और यहाँ पर ट्रेडमार्क आ गया OneCoin join the financial revolution. Image भी यहाँ पर ये आ गई, आप देख सकते हैं पूरी एज इट इज़, जो कि हमने अभी यूरोपियन यूनियन ट्रेडमार्क पर देखी। स्टेटस यहाँ पर आपको एक्टिव दिखाई दे रहा है। क्वांट ये भी आप चेक कर सकते हैं, ओरिजिन ई एम और होल्डर यहाँ पर है power holding corporation, registration number one three nine one four eight three, ये इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन नंबर है। और यहाँ जो हमने देखा था यहाँ पर जो ये रजिस्ट्रेशन फाइलिंग नंबर था ये यूरोपियन यूनियन का फाइलिंग नंबर था zero one seven zero three seven triple eight, और ये यहाँ पर जो है इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन नंबर है one three nine one four eight three. और रजिस्ट्रेशन डेट थी इनकी दो हज़ार सत्रह बारह जीरो सात। एन आई सी ये क्लास यहाँ पर थर्टी सिक्स है इंटरनेशनली आप देख सकते हैं। और बेना सी एल ये चौबीस पॉइंट जीरो पाँच सत्ताईस पॉइंट टू नाइन ये सारी चीज़ें हैं। तो इंटरनेशनली भी रजिस्टर्ड है, आप चाहें तो इसको भी आगे फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं। तो मैं देखता हूँ यहाँ पर हमें क्या मिलता है आगे जब हम इसको और सर्च करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको one coin join the financial revolution ये यहाँ पर आया, इंटरनेशनल ट्रेडमार्क है बीपो मैड्रियो मैड्रिड। तो यहाँ पर फुल डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। Expected expiration date of expiration date of the registration and renewal, तो रिन्यूअल की डेट है बारह सात बारह सत्ताईस, तो सात बारह सत्ताईस पर ये रिन्यूअल कर सकते हैं इसको, तब तक करने की ज़रूरत नहीं है। अभी चल रहा है दो हज़ार बाईस, तो अभी पाँच साल तो और ऐसे ही हैं। डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन दो हज़ार सत्रह है, दस साल के लिए इन्होंने रजिस्टर कराया था। लैंग्वेज ऑफ एप्लीकेशन इंग्लिश है। पावर होल्डिंग कॉरपोरेशन है कंपनी का नेम जिसके नाम पर ये रजिस्टर्ड है, साथ ही साथ एड्रेस भी है, flat number two one Saldar street, Wells Somerset B A five two R R G B. तो यहाँ पर contacting state of which the holder is a national, तो ये जी बी है। और legal nature of holding legal entity and state where applicable territory within the state where the legal entity is organised, तो यह है यूनाइटेड किंगडम, तो यूनाइटेड किंगडम में रजिस्टर्ड है OneCoin. Name and address of the representative है इवांका पाकिन का, और यहाँ पर ये इनका एड्रेस है, मार्क यहाँ पर है one coin join the financial revolution. अब आप बताइए कि सोशल मीडिया पर जो न्यूज़ चल रही है कि रूजा इग्नाटोवा ने वन कॉइन के नाम पर फ्रॉड किया इस टाइप की, तो यहाँ पर ये चीज़ें तो बिल्कुल वेरीफाई नहीं हो रही, क्योंकि वन कॉइन और रूजा इग्नाटोवा का ऑनरशिप में कोई भी कनेक्शन नहीं है, यानी कि वन कॉइन के ऑनर अलग हैं और रूजा इग्नाटोवा अलग हैं। हाँ, रूजा इग्नाटोवा वन कॉइन की सीईओ जरूर थी, लेकिन यहाँ पर ऑनर नहीं है। वन कॉइन की ऑनर कोई अदर शख्सियत है जिनका नाम है इवांका। तो ये यहाँ पर हमें मिल जाता है international classification of figurative element of mark BANA classes, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। क्लास थर्टी सिक्स यहाँ पर आपको मिल जाती हैं सारी चीज़ें जो भी है कि किस किस चीज़ के लिए लाइसेंस है, जैसे stock and bond, brokerage, debit credit card, financial service, funds, fund transfer, insurance, banking, real estate, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। Basic application number, basic registration number, date of relation, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पर समरी भी चेक कर सकते हैं इनकी।
तो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर 861, 861, 861, टोटल प्रोविजन, रिफ्यूजल प्रोटेक्शन, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। सब कुछ वेरीफाइड है। बाई ऑफिस भी आप चेक कर सकते हैं। तो office China, Colombia, Japan, Mexico, Philippines, United State of America and Vietnam. तो यहाँ पर आप ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में भी आप देखिए, मैं खोल कर दिखाता हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो अगेंस्ट लोग हैं वो यूनाइटेड स्टेट के ही हैं। लेकिन आपको ये जो बिल्कुल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि यहाँ पर एड्रेस का हमें रिकॉर्ड मिलता है। Total provision refusal of protection दो हज़ार अट्ठारह बाई उन्नीस, जी ए जेड चौबीस पॉइंट जीरो पाँच पॉइंट दो जीरो वन एट दो हज़ार चौबीस पाँच दो हज़ार अट्ठारह ये डेट है। और पीडीएफ में उसकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। Ex officio examination completed but opposition and observation by third parties still possible under rule eighteen B I S one. और statement indicating the goods and service for which protection of mark is guaranteed under rule 18 T E R two one one. तो यहाँ पर आपको यूएस यूनाइटेड स्टेट अमेरिका का भी यहाँ पर जो है ऑफिस का एड्रेस और उधर के ट्रेडमार्क की जो कंडीशन है वो सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। आप चाहें तो ये पीडीएफ भी पूरी डिटेल में चेक कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि केवल यूनाइटेड स्टेट में भी केवल आ, मतलब चाइना और इन सारी जगह पर था, यूनाइटेड स्टेट में भी आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड देखने को मिलता है। तो रजिस्ट्रेशन का आप चेक कर सकते हैं, एक तीन दो हज़ार अट्ठारह को रजिस्टर था, दो हज़ार अट्ठारह बाई सात जी ए जेड। ठीक वैसे ही आप यहाँ जापान में रजिस्ट्रेशन चेक कर सकते हैं, मैक्सिको में इनका रजिस्ट्रेशन चेक कर सकते हैं, फिलीपींस में रजिस्ट्रेशन चेक कर सकते हैं, वियतनाम में चेक कर सकते हैं और कोलंबिया में चेक कर सकते हैं, चाइना में चेक कर सकते हैं। तो ये था सारी इन्फॉर्मेशन, आप डॉक्यूमेंट भी चेक कर सकते हैं। तो यही था total overall overview. I hope आपको ज़रूर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कुछ और डाउट है तो कमेंट करें और इसी टाइप की और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.